साम्बा सेक्टर में पाकिस्तानी रेंजर्स ने एक बार फिर करीब सुबह चार बजे संघर्ष विराम का उल्लंघन किया और इस बीच सीमा से सटे इलाकों में अब भी दहशत का माहौल बना हुआ है। बता दें कि दो दिन पहले भी पाकिस्तानी गोलीबारी से बीएसएफ का एक जवान शहीद हो गया था। लोगों की माने तो सुबह चार बजे पाकिस्तानी रेंजर्स ने अंधाधुंध गोलियां चलाई और जिसके बाद माल मवेशियों को भी काफी नुकसान उठाना पड़ा। हालांकि भारतीय सेना भी मुंह तोड़ जवाब दे रही है, लेकिन इसके बावजूद भी सीमा से सटे इलाकों में लोग डरे हुए हैं, क्योंकि घरों के साथ साथ माल मवेशी को भी नुकसान उठाना पड़ रहा है।
लोक सुत्ते हे अपने अपने घरें, कोई चार बजे होई गे फायरिंग स्टार्ट। एह् गोले यकदम आ गए न, एह् कोई अट्ठ दस गोले पे न इत्थै पिंड गै। ते आ एह् कोई इत्थै जेह्ड़ा फैर होया चार चार क बजे कन्नै होया, जेह्ड़ा इत्थै फैर जेह्ड़ा पेआ चार क बजे कन्नै, एह् दस बीह् गोले जेह्ड़े न एह् पिंडै दे आस्सै पास्सै पे न सारे। एह् कोई डंगरे बी कोई नुकसान होए न बिच। हां, अस चाह्न्ने आं कोई पिच्छें कोई जगह जुगह दित्ती जा, एह् लोकें कि'यां गुजारा करना।
किन्ने अद्धी रातीं कन्नै होई, चार बजे कन्नै। हां, डर बड़ा लग्गा, साढ़े कुड़ियें सारे ञ्याणे उट्ठी पेदे हे। हां, गोले बथ्हेरे पे इद्धर खेतरां बिच, साढ़े इद्धर लागै पे खेतर, घरें लागै बी। हां, डंगरे डुंगरे बी लग्गी दियां। हां, सरकार गी आखना भला साढ़ा किश करो, साधन बनाओ किश। हां, साढ़े बच्चें दी पढ़ाई खराब होआ दी ऐ।